मेरा नाम है Rajat and you are watching India's number one Hindi gay story channel. प्यार कहीं भी, कभी भी, किसी से भी, किसी को भी हो सकता है। इसमें बंदिशें नहीं होती, जैसे रहीम को निशांत से और निशांत को रहीम से हुआ। कहानी में आगे क्या हुआ चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पहले लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। रहीम तैयार था रात में खेत पे जाने को, निशांत के साथ रहने को, उसके साथ सोने को, क्योंकि वो यही तो चाहता था कि वो दोनों अकेले हों और कोई उन्हें डिस्टर्ब ना करे, कोई भी नहीं। और रात के समय से बेहतर और क्या ही हो सकता है। रात का खाना खा के रहीम इंतज़ार कर रहा था कि निशांत आए। निशांत के आते ही वो उसकी फटफटिया पे बैठ गया। दोनों खेत के लिए चल दिए। रहीम की कपकपी छूट रही थी ठंड की वजह से, पर वो ये बात निशांत को नहीं बताना चाहता था, वरना शायद निशांत उसे अपने साथ ही नहीं ले जाता। खैर, दोनों खेत पे थे, इधर उधर की बातें हो रही थीं और फिर ना जाने कैसे बात शहर और गांव वालों पे आ गई। शहर वाले ये तो गांव वाले वो। निशांत और रहीम आपस में बस यही चर्चा कर रहे थे। रहीम शहर वालों को बचा रहा था क्योंकि निशांत उनमें कमियां ही गिना रहा था। फिर निशांत ने रहीम को चुनौती दी और बोला, जो मैं करूं क्या तुम शहर वाले भी वैसा कर सकते हो? कर सकते हो तो चलो करके दिखाओ। निशांत ने अपनी जैकेट निकाल दी। फिर उसने रहीम को भी वैसा ही करने को कहा। रहीम अंदर से तो कांप रहा था, पर उसने अपना स्वेटर निकाल के फेंक दिया। निशांत रहीम को देखकर बोला, अरे अभी ये भी बाकी है, इसको भी निकालना, खड़ा क्यों है? रहीम बोला, तसल्ली रखो, निकाल रहा हूँ। और फिर उसने अपनी इनर भी निकाल दी। अब उसने भी ऊपर कुछ नहीं पहना था। निशांत ने कहा, रहीम चलो अपनी बाहें फैलाओ। निशांत ने अपनी बाहें फैलाई और फिर रहीम ने भी अपनी बाहें फैला ली। निशांत बोला, चलो अब आ जाओ मेरे साथ। निशांत आगे आगे भाग रहा था और रहीम उसके पीछे पीछे भाग रहा था। ठंडी हवा रहीम के शरीर से टकराकर उसे करंट सा दे रही थी, पर निशांत तो एकदम बेफिक्रा था, उसे तो कुछ हो ही नहीं रहा था।
थोड़ी देर भागने के बाद निशांत रहीम को उसी तालाब के पास ले गया और बोला, चलो रहीम, अब पानी में उतरते हैं। रहीम बोला, पगला गए हो क्या? ठंड है इतनी। पर निशांत ने रहीम को पकड़ के उस तालाब में उसे खींच लिया अंदर। रहीम ठंड से कांपने लगा। निशांत बोला, शांत हो जाओ, मैं हूँ ना। और उसने रहीम को अपनी बाहों में जकड़कर अपने शरीर की गर्मी देना शुरू की। पर रहीम की कपकपाहट बढ़ती जा रही थी। तो निशांत उसे पानी से लेकर बाहर आया और खेत पे वापस ले गया। वहाँ उसने आग जलाई और गीले कपड़े निकालने को कहा। रहीम कांप रहा था तो निशांत ने उसे बाहों में लिया और आग के सामने दोनों बैठ गए। रहीम को अभी भी ठंड लग रही थी। निशांत ने भूसे वाला कमरा खोला, उसके अंदर रहीम को ले गया। उसने भूसे में, जिसे गांव में प्यार भी बोलते हैं, उसमें बैठने के लिए अच्छे से जगह बनाई। पहले खुद अंदर गया, फिर रहीम को अपनी गोद में लेके बैठ गया। उसने दोनों को गर्दन तक प्यार में ढक लिया और रहीम को कस के पकड़ के रखा। निशांत बोला, मुझे माफ़ कर दो, मैं तो मस्ती कर रहा था, मुझे नहीं पता था तुम सच में इतना भी बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। रहीम कांपते हुए बोला, कोई बात नहीं। रहीम ने अपना सर निशांत के कंधे पर रख लिया और थोड़ी देर में उन दोनों के बदन की गर्मी आपस में एक्सचेंज होने लगी और प्यार ने उनके शरीर पर मौजूद पानी को सोख लिया। निशांत उठना चाहता था पर रहीम हिलने को तैयार भी नहीं था। रहीम ने निशांत से कहा, ऐसे ही बैठे रहो ना, अच्छा लग रहा है। थोड़ी देर में रहीम ने कुछ गुदगुदा सा अपने आप को छूते हुए महसूस किया। उसने हाथ डाल के देखा तो कुछ मोटा सा महसूस हुआ। वह समझ नहीं पा रहा था कि ये क्या है। उसने उसको दो तीन बार दबाया, फिर उसने उसे पकड़ लिया। वो जानने की कोशिश कर रहा था कि ये चीज़ आखिर है क्या। उसने अपना हाथ बाहर निकाल के देखा तो एक काला मरा हुआ चूहा उसके हाथ में आ गया था। रहीम जोर से चिल्ला के उठ खड़ा हुआ और निशांत के मुंह पे उसका टकरा गया। रहीम बोला, सॉरी सॉरी। निशांत बोला, कोई बात नहीं, पर हुआ क्या? रहीम ने मरा हुआ चूहा निशांत को दिखाया। निशांत बोला, अरे खेत में तो ऐसा अक्सर हो जाता है, चलो कोई नहीं, आओ तुम्हारे हाथ धुला देता हूँ। निशांत ने रहीम को बिठाया और नल चालू कर दिया, पर पानी आ ही नहीं रहा था। रहीम ने पाइप को मुंह से लगा लिया और कस के दो तीन बार सूता, फिर जाके पानी आने लगा और रहीम ने अपने हाथ धोए। निशांत और रहीम आग के सामने बाहर बैठ गए। निशांत ने अपनी जैकेट पहन ली और रहीम ने भी अपनी इनर और स्वेटर पहन लिए। निशांत बोला, सुनो, तुम्हारी पैंट्स अभी भी गीली हैं, उनकी जगह अंदर जाके वो पजामा पहन लो, मैंने तो पहन लिया है। रहीम ने अंदर जाके पजामा पहना। वो बाहर आया तो देखा निशांत लगभग सो चुका था। रहीम का दिल जोरों से धड़क रहा था उसे ऐसे देखकर। वो धीरे से गया निशांत के पास और बोला, अरे हम यहाँ रखवाली के लिए हैं, सोने के लिए नहीं। निशांत एकदम से उठ के बैठा और बोला, टेंशन ना लो, मेरे कान बहुत तेज हैं, जरा सी आहट से ही आँख खुल जाती है मेरी। फिर उसने रहीम से कहा, वो कोठरी है ना, उसमें चलते हैं, वहाँ सो जाते हैं। रहीम निशांत के पीछे पीछे कोठरी में गया। कोठरी में एक खाट, गद्दा और रजाई पड़ा था। निशांत और रहीम दोनों खाट पे लेट गए और दोनों रजाई में घुस गए। रहीम ने हमेशा की तरह निशांत को अपने हाथ पे लिटाया और सुलाने लगा। जब निशांत सो गया तो रहीम बोला, आप बहुत बढ़िया दिखते हो। पता है, जब आप मेरे घर आए थे और आप बरामदे में अपने बाल सुखा रहे थे, तब मैं सो नहीं रहा था। आप बहुत हैंडसम दिखते हो और ऊपर से आपकी बॉडी भी एकदम कड़क है। रहीम ऐसे ही निशांत की तारीफ़ें किए जा रहा था। निशांत एक झटके से उठा और वो रहीम के ऊपर चढ़ गया और बोला, इसका मतलब तुमने सब कुछ देख लिया ना? है ना? मुझे लगा था तुम सो रहे थे, तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले यार। पर मैंने तो कुछ नहीं देखा। रहीम बोला, तो मैंने रोका कब है देखने को? देख लो ना, मुझे तो बेहद खुशी होगी। रहीम ने निशांत की गर्दन को पीछे से पकड़ा और उसे अपने पास लाया। उसके होठों से अपने होंठ मिलाए और फिर हटाए, फिर मिलाए, फिर हटाए। वो बार बार लगातार ऐसा ही कर रहा था। अरे शेर, रहीम बोला। निशांत बोला, वो तो होगा ही ना। रहीम बोला, बाहर देखो खेत में। निशांत ने झांक के देखा खिड़की से तो शेर नहीं, भूरे रंग की बिल्ली थी। निशांत बोला, खोदा पहाड़ और निकला चूहा। रहीम ने रजाई हटा दी थी। उसने इशारे से निशांत को अपनी ओर बुलाया। निशांत धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। रहीम किसी पानी के बिना तड़पती मछली जैसा हो गया था। वो तो इंतज़ार कर रहा था कि कब निशांत उसके करीब आएगा और वो दोनों एक दूजे को बेतहाशा प्यार करेंगे। रहीम चाहता था कि वो दोनों एक दूजे से चिपट जाएं, लिपट जाएं और एक दूजे में सिमट जाएं।
वो दोनों एक दूसरे को प्यार करें, पर रिस्पेक्ट भी, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो उनके बीच का रिश्ता आगे कैसे बढ़ेगा। खैर, निशांत रहीम के काफ़ी करीब आ गया। निशांत बेहद खुश था और रहीम भी। निशांत रहीम को किसी दीवाने की तरह चूम रहा था, उसे अपना प्यार दे रहा था और रहीम भी किसी दीवाने की तरह ही वो प्यार ले रहा था। दोनों यूं ही एक दूजे को घंटों घंटों तक प्यार करते रहे, एक दूजे की बाहों में रहे। फिर दोनों खड़े हो गए, खड़े होकर एक दूजे को प्यार करने लगे। रहीम निशांत को पूरी तरह से चूमना चाहता था और निशांत भी रहीम को। रहीम निशांत की आंखों में देख रहा था, निशांत रहीम की आंखों में देख रहा था। दोनों ने एक दूजे को कसकर एक दूसरे से चिपकाया और बाहों में इस कदर जकड़ा जैसे मानो पूरी दुनिया में उनके अलावा कोई और है ही नहीं। दोनों यूं ही एक दूजे में समाते गए और एक दूजे के होते चले गए पूरी तरह से। कहानी में आगे क्या हुआ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, कमेंट ज़रूर करिए।